Hello guys, welcome back to our YouTube channel Agriculture and GK. Myself Anjali Namdev and today we are discuss about cultivation of soybean. So यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। सो, यदि आप ICAR JRF ASRB NET SRF ars exams की preparation कर रहे हैं तो आप अपनी preparation हमारे साथ स्टार्ट कर सकते हैं, जिसमें आपका कोर्स का प्राइस ओनली वन थाउजेंड रुपीज़ है। आपको कंप्लीट सिलेबस कवर कराया जाएगा, नोट्स दिए जाएंगे, लेक्चर वीडियो रहेगा एंड मॉक टेस्ट आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। इसके अलावा आप यदि कोई अदर एग्रीकल्चरल एग्ज़ाम्स की preparation कर रहे हैं तो आपको उसमें भी हेल्प प्रोवाइड की जाएगी। यदि आप इंटरेस्टेड हैं तो दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करें। सो, हम स्टार्ट करते हैं सोयाबीन। सो, इसका बोटेनिकल नेम क्या है? Glycine max. सो इसका ओरिजिन क्या है? चाइना। और ये किस फैमिली से बिलोंग करती है? लेग्यूमिनेसी, फैबेसी और पेपोलियनेसी फैमिली से ये बिलोंग करती है। फिर आपको बात करेंगे कि जो बीनी टेस्ट आता है सोयाबीन में इज़ ड्यू टू सल्फ़र, यहाँ पे सल्फ़र है, सॉरी सल्फ़र कंपाउंड, ठीक है। बीनी जो टेस्ट आता है सोयाबीन में is due to sulphur compound. इसको हम लोग एज अ वंडर क्रॉप भी बोला जाता है। सो आप लोग इसको याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछते हैं कि which is known as wonder crop. So क्या आएगा आपका ऑप्शन में? Soybean. Soybean is a wonder crop. The economic product of soybean crop, जो इसका इकोनॉमिक प्रोडक्ट होता है ऑयल होता है, इसलिए इसे हम लोग ऑयल सीड क्रॉप भी बोलते हैं। इसमें forty to forty two percent protein पाया जाता है। इसको तो आप लोग बहुत अच्छे से जानते होंगे कि इसमें सबसे ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है। सो, इसमें क्या होता है फिर twenty to twenty percent oil present रहता है, ट्वेंटी से ट्वेंटी टू परसेंट ऑयल पाया जाता है। Soybean contains the poly unsaturated fatty acid. जो सोयाबीन में एक पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड होता है जिसका नेम होता है लिनोलिक, लिनोलिक एसिड और ओलिक एसिड भी बोला जाता है। फिर आप नेक्स्ट बात करोगे कि नाइट्रोजन जो फिक्सेशन होता है इस क्रॉप में वो होता है forty kilogram per hectare. Due to presence of due to presence of enzyme lipoxidase, lipoxidase enzyme के कारण soybean is not use as dal which produces oil flavour. क्या होता है जो सोयाबीन में ऑयल फ्लेवर प्रोड्यूस होता है किस एंजाइम के कारण? लाइपो लाइपोक्सीडेज के कारण, जिसके कारण इसका यूज़ हम दाल को बनाने में नहीं करते हैं।
अब नोड्यूल फॉर्मेशन की बात करेंगे। So nodule formation starts two to three weeks after sowing. Sowing के दो से तीन हफ्ते बाद इसमें नोड्यूल का फॉर्मेशन होने लगता है। And nitrogen fixation starts with two week after nodule formation up to six to eight weeks. मतलब कि आपको बोल रहा है कि जो नाइट्रो नोड्यूल फॉर्मेशन तो दो से तीन हफ्ते बाद होता है सोइंग के, लेकिन जो नाइट्रोजन फिक्शन हो, फिक्सेशन होता है वो two week after nodule formation, nodule formation के दो हफ्ते बाद उसमें नाइट्रोजन फिक्सेशन होता है। और नोड्यूल फॉर्मेशन अप टू कब तक होता है? छः से आठ हफ्ते तक होता रहता है। नोड्यूल फॉर्मेशन बाय, लेकिन इसमें नोड्यूल तो फॉर्मेशन होता है किससे होता है? राइजोबियम जापोनिकम से। सो, आपका नेक्स्ट आता है।
सो नेक्स्ट हम बात करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ सोयाबीन के बारे में। फर्स्ट हमारा इसका क्लासिफिकेशन रहेगा Manchurian classification based on seed colour के अकॉर्डिंग, ब्लैक, ग्रीन और येलो कलर का सीड होगा। Martin classification based on seed shape और साइज के अकॉर्डिंग, सोजा एलेप्टिका, सोजा स्फेरिकल, सोजा कंप्रेशिया इसका क्या है एग्जाम्पल्स हैं। फिर आप हर्ट्स क्लासिफिकेशन का देखेंगे, सोजा प्लेटिकार्पा, सोजा ट्यूमिडा। फिर आप नेक्स्ट बात करेंगे कि क्लाइमेट रिक्वायरमेंट क्या है इसका। सो टेम्परेचर जो है वो पंद्रह से बत्तीस degree Celsius is required for its germination. So climate requirement यदि आपको रिक्वायर है तो हमें टेम्परेचर कितने चाहिए जर्मिनेशन के लिए सोयाबीन का, fifteen to thirty two degree Celsius हमको इसका टेम्परेचर चाहिए। फिर आप बात करोगे optimum temperature required for its growth and yield के लिए जो उसका चाहिए टेम्परेचर हमको thirty to thirty three degree Celsius हमको ग्रोथ और उसका डेवलपमेंट के लिए टेम्परेचर ज़रूरी रहता है इतना। इफ़ टेम्परेचर इज़ बिलो, यदि हम बात करें कि टेम्परेचर दस डिग्री सेल्सियस से कम चला गया तो crop growth is retarded, crop growth होना बंद हो जाएगी। सेम यदि टेम्परेचर अड़तीस डिग्री सेल्सियस से ऊपर चला जाएगा सो उसमें अभी क्रॉप इज़ ऑल्सो रिटार्टेड, ठीक है, crop growth is also retarded. यदि आप डे टेम्परेचर की बात करो
कि गुड फॉर इट्स फ्लावरिंग के लिए कितना टेम्परेचर
अच्छा रहता है तो twenty five degree Celsius is
good,
ठीक है, इतना डिग्री सेल्सियस बहुत सही रहता है फ्लावरिंग के लिए। फिर आप हम नेक्स्ट बात करेंगे सॉइल रिक्वायरमेंट का। तो soil requirement, soybean is grown on variety of soils ranging from light to black cotton soils in different pockets of India. जो इंडिया के डिफरेंट रीजन में ये लाइट से ब्लैक कॉटन सॉइल में ये ग्रो की जा सकती है। वेल ड्रेन्ड फर्टाइल लोम्स होना चाहिए, ideal for its germination cultivation. Soil should be loose and well aerated होना चाहिए। Highly compacted soils are harmful for root nodule development. क्या होगा यदि बहुत ज़्यादा कंपैक्ट सॉइल होगी तो वो हार्मफुल होगी, उसमें रूट नोड्यूल डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा। सो इसके लिए हमको अवॉइड करना चाहिए कंपैक्टेड सॉइल को।
Crop is sensitive to both saline and acidic condition. जो क्रॉप होती है वो सेंसिटिव होती है दोनों कंडीशन में, एक तो सलाइन और एसिडिक दोनों में। And can be grown with pH. pH range इसका कितना हो सकता है, 6.0 से 7.5 पीएच इसका ठीक है, ठीक है, इस के बीच वाली सॉइल इनफ है। फिर आप बात करोगे वैरायटीज़ की, सो वैरायटीज़ आप देख रहे हो यहाँ पे, the varieties recommended for cultivation are Bragg, Bragg Lee, Clark, Hardy, improved Pelican, Punjab one, Ankur, Alankar, Shilajit, P K two sixty two, K thirty, K H S V two, Monato and K B seventy nine. ये आपकी वैरायटीज़ हैं, ठीक है। सोइंग टाइम की बात करेंगे कि इसकी सोइंग टाइम कब बेस्ट रहता है, तो इसकी सोइंग हमको जून से जुलाई मंथ में कर देनी चाहिए, बेस्ट होता है। So it is a kharif crop, ठीक है। फिर आप बात करोगे सीड रेट के बारे में, सो आपकी सीड रेट कितना रहना चाहिए, 60 टू 70 किलोग्राम पर हेक्टेयर आपको क्या रखनी चाहिए, इसकी सीड रेट रखनी चाहिए। फिर आप बात करें स्पेसिंग की, सो स्पेसिंग आपकी कितना रखना चाहिए आपको, 30 टू 40 इंटू 5 सेंटीमीटर, 30 टू 45 हमको रो टू रो 5 सेंटीमीटर आपको plant to plant distance maintain करना चाहिए। अब न्यूट्रिएंट की बात करेंगे, सो न्यूट्रिएंट में आपको क्या करोगे आप, एन पी के और इसमें साथ में हम जिंक भी देते हैं। तो एन पी के का रेशो हम रखते हैं 40 रेशो 60 रेशो 40, और इसमें क्या करते हैं, फॉस्फोरस कंटेंट लेग्यूमिनस क्रॉप में हम ज़्यादा देते हैं और नाइट्रोजन कंटेंट को हम कम कर देते हैं, क्योंकि जो लेग्यूमिनस प्लांट्स होते हैं उनमें नोड्यूल फॉर्मेशन होता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन होता है, सो उसको नाइट्रोजन ऑलरेडी उसको मिलता ही रहता है, सो इसलिए फिर हम जिंक कितना देंगे, 5 किलोग्राम पर हेक्टेयर। फिर हम बात करेंगे कि वाटर रिक्वायरमेंट और इरिगेशन की। सो इरिगेशन की आप बात करोगे तो खरीफ में क्या होता है, कोई ज़रूरत तो नहीं रहती इरिगेशन की, क्योंकि जो इरिगेशन की ज़रूरत रहती है वो बरसात से काफ़ी हो जाती है। और यदि आप समर में इरिगेशन की बात करोगे तो समर में गर्मी के टाइम में आपको 5 से 6 इरिगेशन देनी पड़ेगी। इसकी जो क्रिटिकल स्टेज है वो है स्प्राउटिंग स्टेज। स्प्राउटिंग स्टेज के टाइम पे, फ्लावरिंग स्टेज में, पॉड फिलिंग स्टेज और ग्रेन डेवलपमेंट स्टेज में आपको इसकी इरिगेशन करनी चाहिए। सो, हम नेक्स्ट बात करेंगे वीड मैनेजमेंट की। So the most common weeds infesting the so soybean crop are dacty Dactyloctenium aegyptium, उसके बाद Eleusine indica, Sorghum halepense, Cyperus rotundus, Cynodon dactylon जी ये सब ग्रासी वीड्स हैं। फिर है केलोशिया आर्जेंटिया, फिर डिजिटेरियस स्पीसीज, ट्राइंथीमा, पार्टिकुलेटम, फिर बोले ट्राइबुलस टेरेस्ट्रिस, फाइलेंथस निरुरी, ये ब्रॉड लीफ बीट्स हैं आपके। और इनको कम कंट्रोल करने के लिए हम क्या करेंगे, हर्बिसाइडल बीट कंट्रोल करेंगे। Has been found efficient and economical in soybean. फिर आप बात कर सकते हो प्री प्लांट एप्लीकेशन देंगे फ्लूक्लोरिलिन, ट्राइफ्लूरेलिन और at the rate zero point five to one point zero kilogram per hectare. और pre emergence application of alachlor का भी दे सकते हैं, ब्यूटाक्लोर का भी हम टू किलोग्राम पर हेक्टेयर में इसका स्प्रे करेंगे तो क्रॉप को कंट्रोल करने के। फिर हम नेक्स्ट इंसेक्ट पेस्ट की बात करें सो इंसेक्ट पेस्ट में फर्स्ट हमारा इंसेक्ट है स्टम फ्लाई, फिर आपका है गर्डल बीटल और Bihar hairy caterpillar. So stem fly की बात करोगे, it causes 15 to 20% reduction in yield. ये जो स्टम फ्लाई होता है वो क्या करता है, 15 से 20% यील्ड को रिडक्शन कर देता है क्रॉप की। जो स्टम फ्लाई की लार्वी रहती है वो जनरली बोर कर देती है into the stem of the soybean plant. ये जो सोयाबीन का प्लांट होता है ये उसके स्टम में बोर कर देती है लार्वी स्टम फ्लाई की। The infected plants so partially dried जो और ड्रॉपिंग लीव्स। ये क्या कर देता है, जो इन्फेक्टेड प्लांट्स रहेगा इससे वो क्या कर देगा, पार्शियली ड्राइड हो जाएगा और ड्रॉपिंग लीव्स, लीव्स को गिरा देता है। अप्लाई थाइमेट को हमको अप्लाई करना चाहिए टेन परसेंट ग्रेनुअल्स में at the rate ten kilogram per hectare in soil before sowing. Sowing से पहले हमको थाइमेट का यूज़ करना चाहिए। फिर हमारा नेक्स्ट आता है गर्डल बीटल। ये आप देख लो स्टम फ्लाई, ये है आपकी स्टम फ्लाई है ना, ये स्टम फ्लाई है, ये गर्डल बीटल है, ठीक है। सो ये आपका आप देख रहे हो, it may cause fifty to sixty percent loss in crop yield. अब ये जो गर्डल बीटल है इससे क्या होगा, पचास से साठ परसेंट लॉस हो जाएगा क्रॉप यील्ड में। The beetle makes tunnel in stem, stem में वो क्या कर देता है, टनल कर देता है। It can be controlled by applying, हमको इसको कंट्रोल करना है तो zero point zero seven percent endosulfan और मोनोक्रोटोफॉस ज़ीरो पॉइंट फोर परसेंट हमको इसमें अप्लाई करना होगा। फिर हमारा नेक्स्ट है बिहार हैरी कैटरपिलर। सो आप बिहार हैरी कैटरपिलर की बात करोगे, ये जो कैटरपिलर होता है, कैटरपिलर होता है फीड ऑन लीफ एपिडर्मिस, ये एपिडर्मिस लीफ की एपिडर्मिस को खाता है। It cause heavy damage in soybean और बहुत ज़्यादा डैमेज प्रोवाइड करता है सोयाबीन में। This insect can be controlled by dusting, और ये इंसेक्ट को हम कंट्रोल कर सकते हैं dusting four percent endosulfan dust at the rate twenty five kilogram per hectare at early stage and by spraying zero point zero seven percent endosulfan और ज़ीरो पॉइंट फोर परसेंट मोनोक्रोटोफॉस। इससे हम इसका बिहार हैरी कैटरपिलर का कंट्रोल कर सकते हैं। सो आप यहाँ देखिए, ये है आपकी स्टम्प फ्लाई, ये है आपका गर्डल बीटल और ये है आपकी बिहार हैरी कैटरपिलर। सो आपके ये तीनों इंसेक्ट कंप्लीट हो जाएंगे, इसका कंट्रोल भी आपने पढ़ लिया। इसके बाद हमारी आती है डिजीज़ मैनेजमेंट।
सो, आपकी जो डिजीज़ है सबसे आपको फर्स्ट लगती है आपको सीडलिंग रॉट। सीडलिंग रॉट जो है वो कौन सी डिजीज़ है? फंगल डिजीज़ है। So this disease, this the disease result in poor seedling emergence. So यदि ये फंगल डिजीज़ है तो क्या करेगा ये? पुअर सीडलिंग इमरजेंस करेगा, बिकॉज सीड रॉटिंग हो जाता है, सीडलिंग ही रॉट हो जाएगी, रॉटिंग हो जाएगी। द सीड ट्रीटमेंट हमको करना चाहिए थायरम से at the rate of 3 gram per kilogram of seed is beneficial. हमको सोइंग के पहले ही सीड का ट्रीटमेंट कर देना चाहिए थायरम से। पॉड ब्लाइट की बात करें सो ये भी एक फंगल डिजीज़ है। The pods of affected plant turns yellow is green and later in dry up. मतलब कि जो पॉड ब्लाइट डिजीज़ है वो फंगल डिजीज़ है और ये क्या करते हैं, जो पॉड्स होते हैं वो प्लांट्स से क्या हो जाते हैं, टर्न्स येलो कलर में हो जाते हैं, अफेक्टेड होते हैं और बाद में सूख जाते हैं। The grain becomes shrivelled and mould. Use of resistant variety, sowing of So crop in rotation, spray of 0.5% zineb can be control the disease. Pod blight यदि डिसीज़ है तो हम क्या करेंगे, रेजिस्टेंट वैरायटी को ग्रो करेंगे, क्रॉप इन रोटेशन में हम ग्रो करें और हम क्या करेंगे 0.05% जिनेब से हम इस डिसीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं। फिर आता है आपका next yellow mosaic. Yellow mosaic disease जो है आपकी, it is a viral disease होती है, येलो मोज़ेक वायरल डिसीज़ है and transmitted by white fly. और ये बेमेसिया टैबिकाई वाइट फ्लाई से ये क्या होती है, ट्रांसमिट होती है। The disease is dangerous and widely spreads. बहुत डेंजरस डिसीज़ है क्योंकि वायरल है और वाइडली स्प्रेड हो जाती है, बहुत जल्दी फैलती है। The affected plant looks yellow. और ये जो प्लांट्स होते हैं जो येलो मोज़ेक से रिलेट डिजीज़ से इफेक्टेड होंगे प्लांट, वो येलो इस कलर के दिखेंगे। सो हमको इसको कंट्रोल करने के लिए हम क्या करें कि उसका क्या कर दें, हम जो प्लांट्स हैं उसको रेजिस्टेंट वैरायटी ग्रो करें, such as shilajit. Removal of infected plants को हम रिमूव कर दें, बर्निंग कर दें उनको, रिड्यूस द डैमेज, स्प्रे करें मेटासिस्टॉक्स का 0.2% पे एट 10 से पन-, 50 दिन के इंटरवल में। सो ये है आपका येलो मोज़ेक डिसीज़। अब आपके यहाँ पे डिजीज़ मैनेजमेंट कंप्लीट होता है। फिर आपका आएगा थ-, जो यील्ड होती है वो एक हेक्टेयर में आपको यील्ड मिलती है सोयाबीन की 30 to 35 quintal per hectare. So हमारा यहाँ पे टॉपिक कंप्लीट होता है सोयाबीन के बारे में। सो इट्स कंप्लीट। सो आप यदि, अ, आपको कोई इससे रिलेटेड कोई डाउट है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में अपना क्वेश्चन छोड़ सकते हैं, हम आपको कमेंट करके आपका आंसर देंगे। और यदि आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे ज्वाइन होना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक दी है, जिससे आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड, uh, सो थैंक यू।